हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। REGULAR PERMANENT शिक्षक भर्ती का नया एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, जहां पर सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। पोस्ट वाइज जो है सैलरी भी जो है आप लोगों की अलग-अलग रहेगी। पे स्केल लेवल 7 के अकॉर्डिंग सैलरी 44,900 से लेकर 1,42,400 तक रहने वाली है। उम्र सीमा भी जो है पोस्ट वाइज अलग-अलग है। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन कहां से जारी किया गया है, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन से विषयों में vacancy है। सबसे पहले आप लोगों को बता देती हूँ, पोस्ट टीजीटी में संस्कृत की vacancy है, REGULAR बिल्कुल PERMANENT vacancy है। उसके बाद असिस्टेंट एडमिन की जो vacancy है ये भी बिल्कुल REGULAR। सेक्शन ऑफिसर की vacancy है, REGULAR पोस्ट है, ग्रेजुएट पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं इसमें। Head master and head mistress की जो है vacancy है ये भी जो है PERMANENT vacancy है। ठीक है, ये सभी जो vacancy है ये REGULAR रहने वाली है। Vacancy जारी की गई है air force golden jubilee institute Subroto park new Delhi से ये vacancy है। ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म है teaching and non teaching post के लिए। अब देख लेते हैं विज्ञापन जो है वो बिल्कुल नया है। 13 मई 2024 से लेकर 24 मई 2024 तक जो है आप लोग आवेदन कर पाएंगे। एप्लीकेशन फीस जो है 300 रुपीज रहेगी। बिल्कुल PERMANENT पोस्ट है तो फीस इसमें ले रहे हैं 300 रुपीज। ऑफलाइन मोड में ही जो है आवेदन करना है, ऑनलाइन मोड में आप लोग आवेदन नहीं कर सकते। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज अपने जितने भी सर्टिफिकेट हैं, birth certificate, qualifying degree, marksheet, degree जो भी हायर क्वालिफिकेशन की है, बीएड डिग्री है, अनुभव नहीं मांग रहे हैं लेकिन अगर अनुभव है तो बिल्कुल जरूर लगाएं इसमें। सीटेट पास सर्टिफिकेट लगाएं टीजीटी की पोस्ट के लिए। job लोकेशन जो है वो बिल्कुल दिल्ली ही रहेगी। रिटन एग्जाम रहेगा। रिटन एग्जाम के लिए 30 मई 2024 तक जो है आप आवेदन कर दें। लिस्ट जारी की जाएगी 30 मई को, जो भी कैंडिडेट का रिटन test होगा। Date ऑफ रिटन test 8 जून को जो है तैयार रहे। हेडमास्टर या headmistress, section officer, assistant administration, TGT Sanskrit, इस पोस्ट के लिए जो है नौ, साढ़े नौ बजे से 11 बजे तक जो है रिटन test रहेगा। Air force golden jubilee institute Subroto park new Delhi. Qualification देखें, हेडमास्टर हेडमिस्ट्रेस के लिए जो है ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट 50% मार्क्स के साथ में 2 साल का जो है डिप्लोमा आपका डीएलएड किया है तो भी आवेदन कर सकते हैं, बीएलएड किया है, बीएड किया है तो भी आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, इसमें जो है इंग्लिश मीडियम मांग रहे हैं और 10 साल का जो है टोटल एक्सपीरियंस आपका प्राइमरी स्कूल के लिए चाहिए, हेडमास्टर या हेडमिस्ट्रेस के लिए। सी टेट paper वन या आपके राज्य का टेट है तो भी चलेगा। सैलरी जो है 44,900 से लेकर 1,42,400 तक इसमें पे स्केल रहेगी लेवल सेवन के अकॉर्डिंग। इसमें उम्र 45 है। सेक्शन ऑफिसर के लिए ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट 50% मार्क्स के साथ में। इसमें जो है रिटायर्ड जो ऑफिसर हैं इंडियन एयरफोर्स में 10 साल का जिनको अनुभव रहा है सुपरवाइजरी कैपेसिटी या ओएस का, तो आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, इसमें 55 साल उम्र है और लेवल सेवन के अकॉर्डिंग ही सैलरी रहेगी। असिस्टेंट एडमिन की जो रेगुलर पोस्ट है इसमें ग्रेजुएट या post graduate pass candidate 50% marks के साथ में। इसमें भी जो एक्स सर्विसमैन को ही जो है इसमें आ, रखा जाएगा, पाँच साल के अनुभव जिनके पास होगा। नेक्स्ट जो है सबसे इंपॉर्टेंट टीजीटी संस्कृत की जो पोस्ट है, बहुत सारे कैंडिडेट जो है हिंदी या संस्कृत की जैसे ही vacancy आती है टीजीटी में तो पूछते हैं, तो इसमें जो है सैलरी भी काफ़ी अच्छी है और vacancy जो है इसमें क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में, साथ में बीएड और सीटेट paper टू। 32 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे इसमें टीजीटी संस्कृत में। पे स्केल रहेगी लेवल सेवन के अकॉर्डिंग ही, बेसिक पे 44,900 रहेगी और जो कि और भी जो है आगे तक जाएगी आपकी सैलरी। इसमें जो है आयु सीमा में छूट जो है टीजीटी संस्कृत में इन्होंने कहा है कि जो फीमेल कैंडिडेट हैं तो इनको 10 साल की छूट जो है इसमें रहेगी। ठीक है, फिलहाल टीजीटी की ही पोस्ट है तो टीजीटी संस्कृत के लिए कहा गया है। इसके अलावा और भी जो कैटेगरी हैं तो government of NCT of Delhi के अकॉर्डिंग जो है इसमें आयु सीमा में छूट रहने वाली है। जनरल इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो आप पढ़ लेंगे। बस ये पूरा जो है नोटिफिकेशन है। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे आप लोग, इसमें जो है यहाँ पर सबसे ऊपर राइट साइड में रिक्रूटमेंट लिखा है, इस पर जो है क्लिक करेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड नंबर पर लिखा है application for recruitment for teaching non teaching staff regular post, click here. Click here पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। ठीक है, इसे डाउनलोड करना है, फिल करना है, स्कूल में जाके ही जो है सबमिट कराना होगा। जो भी वर्किंग डेज रहेंगे स्कूल के 13 मई से लेकर 24 मई तक, all working days, Saturday Sunday और गवर्नमेंट हॉलीडे को छोड़ के, तो आप लोग जो है सबमिट करा सकते हैं। Main guard room, Subroto park, W A C campus. ठीक है, उसके बाद जो है फ़र्स्ट नंबर पर आप लोगों को बता ही दिया है, विज्ञापन है, क्लिक here, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ये विज्ञापन, ये पूरा पाँच पेजों की ही पीडीएफ फ़ाइल है तो ओपन हो जाएगा, ठीक है। जो भी अप्लाई करने के इच्छुक हैं, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। वीडियो के नीचे लिखा होता है डिस्क्रिप्शन, उसको आप ओपन करेंगे, नीचे तक देखा करें, वहाँ पर लिंक ज़रूर मिलेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.